इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एपको इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका एपको इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। बेसिकली यहाँ पर मरीन वर्क के लिए आप लोगों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर पाएंगे और इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है पाइलिंग इंजीनियर और सीनियर इंजीनियर के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है स्ट्रक्चर इंजीनियर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है लॉन्चिंग इंजीनियर और सीनियर इंजीनियर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मैकेनिकल इंजीनियर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो जो भी दोस्त हमारे इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको लेना है, सेल्फ टेस्ट करना है, एक सिंगल पीडीएफ तैयार करनी है और आपको भेज देना है इनकी ऑफिशियल ईमेल पर। और इसके साथ यहाँ पर आप लोगों को सब्जेक्ट लाइन में लिख देना है कि आप यहाँ पर किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जैसी भी जानकारी आप लोग यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे उसके हिसाब से ही यहाँ पर आपको शॉर्टलिस्ट करके इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।